नमस्कार दोस्तों, welcome back to child care with Ayurveda. Child care with Ayurveda में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आजकल मेरी ओपीडी में जितने भी पेरेंट्स अपने बच्चों को दिखाने आते हैं उसमें से 50% पेरेंट्स का यही कहना है कि सर हमारा बच्चा पॉटी रोज नहीं करता है, पॉटी करते समय बहुत ताकत लगाता है, पॉटी करने में उसको बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, घंटों लेटरिन में बैठा रहता है और रोज पोटी नहीं करता, दो तीन दिन में एक बार पोटी जाता है। कई पेरेंट्स कहते हैं कि सात दिन में एक बार पोटी जाता है। तो ये जो सारी प्रॉब्लम आई है दोस्तों, इसका आखिर सॉल्यूशन क्या है और क्या इसके कारण है, कैसे हम इस चीज़ को दूर कर सकते हैं, क्योंकि सभी पेरेंट्स का यही शिकायत है, इसलिए मैं आज ये कॉमन वीडियो बना रहा हूँ ताकि सब तक ये बात मेरी पहुँच जाए। तो दोस्तों, सबसे पहले यदि मैं इनके कारणों की बात करूं तो सबसे जो प्रमुख कारण है जो आजकल बच्चों में कब्जे की शिकायत हो रही है, उसका सबसे प्रमुख कारण है कि बाहर की चीज़ें ज़्यादा खाना। आजकल बच्चे chips, Kurkure, pizza, burger, fast food, chowmein, ये सारी चीज़ों को पसंद कर रहे हैं और घर में बनने वाली चीज़ों को अवॉइड कर रहे हैं। जब पेरेंट्स उनको बोलते हैं कि बच्चे खाना खा लो तो उनका कहना होता है कि हमें भूख नहीं है, और यदि उनके सामने पिज़्ज़ा बर्गर रख दिया जाए तो तुरंत खाना शुरू कर देते हैं। तो ये जो सारी शिकायतें हो रही हैं इसके कारण बच्चों में कब्जे की शिकायत बढ़ रही है। तो यदि आप ये बाहर की चीज़ें अवॉइड कर दें तो आपके बच्चे की जो कब्ज है वो आधी वैसे ही ठीक हो जाएगा, आधा कॉन्स्टिपेशन वैसे ही खत्म हो जाएगा, आपको दवाइयाँ देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, 50% बच्चों को रिलीफ हो जाएगा। तो ये सबसे जो प्रमुख कारण है, इसको आपको दूर करना है तो बच्चे का कब्ज दूर होगा। अब हम आते हैं कि आखिर इसका हम परमानेंट सॉल्यूशन कैसे करें, कैसे इसको ठीक करें। तो दोस्तों, बच्चों में अभी जो कब्ज की शिकायत होती है तो आप क्या करते हैं, आप उसको कोई भी अंग्रेजी दवाई पिला देते हैं, जैसे डलकोलेक्स पिला देते हैं। तो क्या होता है कि बच्चा जब तक आप उसको दवाई दे देते हैं, बच्चा की पॉटी एकदम ठीक हो जाती है, और आप दवाई देना बंद कर देते हैं तो फिर से वही शिकायत हो जाती है। या कई बार ऐसा भी होता है कि ये दवाई पिलाने के बाद में बच्चा पता चला जिस दिन रात को आपने दवाई पिलाई, अगले दिन सुबह चार से पाँच बार पोटी जा रहा है कंटिन्यू, बिल्कुल पतली पतली सी पोटी जाता है। तो ये दवाई पिलाना इसका सॉल्यूशन नहीं है। उसका परमानेंट सॉल्यूशन यदि आप चाहते हैं तो केवल आयुर्वेद के द्वारा ही इसका समाधान मिल सकता है। तो आप पहले ही समझने की कोशिश करिए कि क्यों कॉन्स्टिपेशन हो रहा है। तो जब बच्चे का पाचन तंत्र कमजोर है, जो कि भोजन को अच्छे से डाइजेस्ट नहीं कर पा रहा है, पाचन तंत्र कमजोर होने के कारण डाइजेस्टिव सिस्टम प्रॉपर वीक है, इस कारण से बच्चे को कब्ज या कॉन्स्टिपेशन की शिकायत हो रही है और बच्चा पोटी टाइट जा रहा है।
तो हमको करना क्या, अल्टीमेटली रूट कॉज पर जाना है और बच्चे के डाइजेस्टिव सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करना है, जिससे कि बच्चा जो भी खाए वो आसानी से पचा सके और उसको कब्जे की शिकायत ना हो। तो उसके लिए दोस्तों आयुर्वेद में अनेक अनेक उत्तम ऐसी ऐसी औषधियाँ हैं जिनको देने से बच्चे का डाइजेशन अच्छा होता है, बच्चे की पोटी नॉर्मल हो जाती है, बच्चे को टाइट पोटी नहीं आती और उसका जो कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम है वो परमानेंट ख़त्म हो जाती है। तो यदि आप इस तरह की समस्याओं को परमानेंट जड़ से ख़त्म करना चाहते हैं तो आयुर्वेद का सहारा लीजिए और आयुर्वेद की औषधियाँ देके बच्चे के पाचन तंत्र को मजबूत बनाइए और बच्चे की कब्जे की शिकायत को आप परमानेंट जड़ से ख़त्म करिए। जितना हो सके बाहर की चीज़ों को अवॉइड करिए, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को पानी पिलाते रहिए, ज़्यादा से ज़्यादा ग्रीन वेजिटेबल्स, फ्रूट्स, सलाद इन चीज़ों की तरफ शामिल करिए। फाइबर डाइट बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा दीजिए। तो धीरे धीरे आप देखेंगे कि बच्चे का जो कॉन्स्टिपेशन है वो परमानेंट ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि आपको टेम्परेरी आराम नहीं देना है, क्योंकि ये कब्जे की शिकायत बहुत ख़राब होती है। कई बार इसके कारण बच्चों को ब्लड आने लगता है पोटी के रास्ते से, या कई बार बच्चों को जो है मसा हो जाता है, क्योंकि जब बहुत ज़्यादा लाइट लेटरिन टाइट जाता है तो उस जगह पर सूजन आ जाती है। तो इन सब चीज़ों से बचना है तो आयुर्वेद का सहारा लीजिए, आयुर्वेदिक चाइल्ड स्पेशलिस्ट को दिखाइए और इस प्रॉब्लम को पूरी तरह से ख़त्म करिए। जय आयुर्वेद।